हम सब जानते हैं भौम सत्ता का आधार है लोकतंत्र, परंतु लोकतंत्र का आधार होता है लोकलाज और लोक मर्यादा। जब लोकतंत्र में जनता प्रतिनिधियों को चुनकर लोकतंत्र के सर्वोच्च सदन में भेजती है तो वह अपेक्षा करती है कि उनकी मर्यादा और आचरण उल्लेखनीय होना चाहिए। परंतु इस सदन में एक नहीं अनेक अवसरों पर ऐसे दुर्भाग्यपूर्ण दृश्य आए कि सेक्रेटरी जनरल की मेज पर एक राजनीतिक दल के नेता ने नियम पुस्तिका फेंकी। विगत सदन में आपको ध्यान है कि विरोध करना आपका अधिकार है, परंतु उसके अंदर हाथापाई करना, सुरक्षा कर्मियों के साथ हाथापाई, सदन के दरवाजों के शीशे टूट जाना, और इतना ही नहीं, उपसभापति को भयभीत करने का प्रयास और उनके प्रति हिंसक बर्ताव करने जैसा दुर्दांत निंदनीय कार्य होना, और उसके बाद इस सत्र के दौरान क्षमा मांगने से भी मना कर देना, यह निश्चित रूप से निंदनीय ही नहीं, भर्त्सना योग्य ही नहीं, बल्कि विपक्ष की हठवादिता और निर्लज्जता का प्रमाण है, जिसने इसी तरह के आचरण के चलते हुए आज जन समुदाय में पूरी राजनीतिक बिरादरी के आचरण को लेकर प्रश्न चिन्ह उत्पन्न होता है। इस सत्र में अनेक महत्वपूर्ण मुद्दे थे जिनके विषय में हम चर्चा करने को तैयार थे। आप सबको पता है कि ओमिक्रॉन वायरस का खतरा पूरी दुनिया में फैला हुआ है। वोटर कार्ड को आधार से लिंक करने का, यानी निष्पक्ष और एक व्यक्ति एक वोट के सिद्धांत को निष्पक्षता और पारदर्शितापूर्ण ढंग से लागू करने का यह प्रयास, उसे नहीं चर्चा होने दिया गया। और जिसको वो सबसे बड़ा मुद्दा बताते हैं, हम किसान के मुद्दे पर चर्चा करने को तैयार थे, चर्चा ही नहीं हुई। महंगाई, उन्होंने महंगाई के लिए नोटिस दिया, हमने उसको स्वीकार किया, सरकार तैयार थी, उपसभापति ने परमिशन दे दी और महंगाई के ऊपर चर्चा ही नहीं हुई। यह दर्शाता है कि आपकी महंगाई के ऊपर और भाषण देने की अपेक्षा थी कि इन महत्वपूर्ण विषयों के ऊपर सदन में चर्चा होनी चाहिए, पर इससे एक बात बहुत साफ है, हम लोगों को एक दौर में याद आता है कि कभी हम लोगों के बचपन में कांग्रेस से नारा देती थी कि सरकार चलाना उन्हीं को आता है, पर अब हम लोगों के इस आयु तक आते आते देश की जनता ने बता दिया है कि सरकार चलाना किसे आता है और सरकार चला की उनकी क्षमता को पूरी तरह दरकिनार कर दिया। परंतु सदन में उन्होंने जैसा आचरण दिखाया है उससे यह भी साफ हो गया कि उन्हें विपक्ष के रूप में व्यवहार करना भी नहीं आता है। तो अब यह स्पष्ट है कि न कांग्रेस को सत्ता चलाना आता है और न ही विपक्ष में एक जिम्मेदारीपूर्ण आचरण करना आता है। इसलिए मैं यह कहना चाहूंगा कि इस समय में जिस प्रकार का यह आचरण हुआ, हम सबको लोकतंत्र में अपने अपने दायित्व का निर्वाह तो बड़ा है, हम सत्ताधारी दल हैं, हमारा दायित्व सबसे बड़ा है, पर कोई भी यह नहीं कह सकता कि उसका कोई दायित्व ही नहीं है। और यदि हम दायित्व का निर्वाह नहीं करते हैं तो हम जनता के सम्मान और जनता की लोकतंत्र की अपेक्षा के साथ अन्याय करते हैं। और वैसे मैं एक कोट करना चाहूंगा, जो लोग कहते हैं कि किसी जमाने में आज उनको लगता है कि किस प्रकार के वातावरण में कार्य करना पड़ रहा है, ये जब विपक्ष ये किसी मुद्दे पर चर्चा करने को तैयार नहीं थे। मैं कोट कर रहा हूं, ये श्री विमल जलान राज्यसभा के सांसद भी रहे, रिजर्व बैंक के गवर्नर भी रहे और स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी और स्वर्गीय राजीव गांधी जी की सर, सरकारों में मुख्य आर्थिक सलाहकार रहे। उन्होंने दो हज़ार तेरह में लिखा, On the last day of the Lok Sabha session, eight legislative bill were passed in exactly seventeen minutes. And the bottom of the roll of parliament was perhaps reached in March two thousand six when the budget including the finance bill was passed suddenly without proper notice. अर्थात सदन की गरिमा के प्रति अवमानना सत्ता में रहते हुए भी थी, विपक्ष में रहते हुए भी थी। अब हम सबके मध्य में भारत सरकार के वरिष्ठ मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी जी हैं। मैं उनसे अनुरोध करूंगा कि अब वो इस विषय पर अपना विचार व्यक्त करें।
Sudhanshu ji, thank you very much. पिछले सेशन के दौरान विपक्ष ने कई ऐसे मुद्दे उठाए जिस पे हम चर्चा करना चाहते थे और हमने कई अपॉर्चुनिटीज दी उनको, जैसे सुधांशु जी बता रहे थे। But there are two or three related issues which I want to share with you and discuss with you. अभी सुधांशु जी ने डॉक्टर बिलम बिमल जलान को कोट किया और ताई जो including a finance bill, budget जो पास पर आज आपकी इस मुलाकात से पहले मैंने थोड़ा सी थोड़ी सी रिसर्च की और कई मुझे इंस्टेंसेस मिले, कई बिल्स जो पांच मिनट भी चर्चा नहीं हुई। And I cite some examples. All India Institute of Medical Sciences Amendments Bill two thousand twelve, Lok Sabha में एक मिनट, राज्यसभा में दो minute. National Highways Authority of India Amendment Bill two thousand eleven, तीन मिनट लोकसभा में। North Eastern Areas Reorganisation Amendment Bill दो हज़ार ग्यारह, चार मिनट लोकसभा में। Protection of Women from Sexual Harassment at the Work Place Bill two thousand ten, Lok Sabha में सोलह मिनट में। दो हज़ार दस में एक और बिल था, Sciences Bangalore Bill, forty two minutes. Now we are repeatedly told that the responsibility to run the house is with that anyone, including those of our colleagues who are in parliament, have a right to express themselves, right to dissent, and the right to oppose. Hum, we don't take issue with any of these. This is what a democracy is all about, and this is what enriches a democracy. Debate, dissent, discussion, deliberation.